ट्रेडर। चलिए आज शुरू करते हैं टॉपिक। आज का टॉपिक होने वाला है कल हम किस तरह से bank nifty और nifty को ट्रेड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए ताकि हर एक लेवल्स आप लोगों को बहुत इजीली समझ में आ जाए, ठीक है। स्किप मत कीजिए क्योंकि कंडीशंस होता है कैंडल क्लोजिंग का, प्राइस एक्शंस का, तो अगर आप सिर्फ स्किप करके लेवल्स देख के चले जाएंगे तो I don't think आप उसका पूरा यूटिलाइज कर पाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए। और आज हम स्टॉक्स के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि मार्केट कंडीशन जो है ना, index is ready to move, मतलब इंडेक्स चलने के लिए तैयार है, लेकिन कहीं ना कहीं स्टॉक्स का प्राइसेस उतना इजीली मूव नहीं कर रहा है। आज भी हमें देखने को मिला मार्केट इतना शानदार रिकवरी दिया, लेकिन stock प्राइसेस, IT sectors उतना उतना सपोर्ट नहीं किया मार्केट को। तो स्टॉक्स कुछ दिन बाद से हम डिस्कस करेंगे। अभी जो है वहीं पे वही से कमा लीजिए, अभी इंडेक्स पे कमाइए, बहुत अच्छा मौका है, ठीक है। तो फटाफट से एक बार bank nifty का देख लेते हैं। पहले देखिए bank nifty का आज का कैंडल देख के हमें क्लियरली आ रहा है कि इस लेवल से अच्छा खासा बाइंग हुआ है, तो ये हमारे लिए आने वाले टाइम का बहुत अच्छा सपोर्ट काम करेगा, ठीक है। ये जो आज का लो और कल का लो था ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और मैंने आप लोगों को ये बताया भी था लास्ट वीडियो में। आप लोग क्लियरली जिन्होंने लास्ट वीडियो देखा होंगे उनको क्लियरली पता है कि मैंने आप लोगों को दो लेवल्स दिए थे, अभी तो मैंने हटा दिया है वो लेवल्स की। इसके नीचे 15 मिनट का कैंडल क्लोज होना इंपॉर्टेंट है, मैं लेवल्स फिर से डाल देता हूँ। 43,050, माफ़ कीजिएगा मैंने 070 दिया था। इसके नीचे एक 15 मिनट का कैंडल क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है और ऊपर आ जाएगा हमारा 43,450। इसके ऊपर एक 15 मिनट का कैंडल इंपॉर्टेंट है और इसके बीच हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो आप क्लियरली देख सकते हैं इसके बीच जब भी मार्केट रहा वॉलेटाइल ही रहा। अभी ये रेडी हो रहा है, जिस साइड भी एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज करेगा हम उस साइड ट्रेड लेंगे। इसमें और रॉकेट साइंस कुछ नहीं है, कुछ समझने लायक नहीं है। बहुत अच्छा रेंज बनाया है, जिस साइड एक 15 मिनट का कैंडल पहले क्लोज देगा हम उस साइड ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो मतलब इससे हम क्या समझ गए कि अगर फ्लैट ओपन होता है हम बस वेट करेंगे इस दो रेंज के बीच में, जिस भी साइड फ्लैट ओपन होने के बाद एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज करेगा, ऊपर होगा तो और बढ़िया रहेगा क्योंकि यहाँ पे लॉन्ग टाइम फ्रेम में एक डब्ल्यू आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि आप अगर वन आवर में देखेंगे तो एक डब्ल्यू आ जाएगा। एनीवे, तो इसको मैं हटा देता हूँ एक सेकेंड। हाँ, तो अगर फ्लैट ओपन होके एक 15 मिनट का कैंडल 43,450 के ऊपर क्लोज दे देगा और जैसे ही उस कैंडल का हाई को ब्रेक करना चाहिए दोस्तों, क्या आता है ना, मतलब कैंडल क्लोजिंग तो आ गया, चलिए ठीक है कैंडल क्लोज आ गया, लेकिन उसके हाई को भी तो ब्रेक करना चाहिए। कैंडल क्लोज कर गया, उसके बीच 4-5 कैंडल बना दिया, तो आप वहां पे एंट्री नहीं ले सकते ना, तो आपका प्रीमियम डीके हो जाएगा, फिर फायदा नहीं। फिर आप कैंडल क्लोजिंग से पहले ही लीजिए, रिस्क टेकर्स लोग पहले लेवल ब्रेक होते संग ही एंट्री ले लेते हैं, लेकिन जो सेफ खेलते हैं पहले एक कैंडल को क्लोजिंग होने दीजिए, वेट कीजिए, जैसे ही उसके हाई को ब्रेक करेगा आप वहां पे एंटर कीजिए। इससे क्या है ना, आपको मोमेंटम बहुत फास्ट मिलेगा। भले ही आपको 10 पॉइंट कम कैप्चर हो, लेकिन जितना कैप्चर होगा वो आपको 5, 15, 20 मिनट के अंदर ही हो जाएगा। ऐसा नहीं कि आप सारा दिन बैठे रहे, यहाँ पे एक कैंडल क्लोज किया, मतलब मान लीजिए ऐसा कुछ हो गया कि यहाँ पे एक कैंडल क्लोज किया, आपने क्लोज करते ही एंट्री ले लिया, उसके बाद का कैंडल सारा इसके बीच, इसके बीच, इसके बीच हुआ, 2 बजे के बाद निकला, तो आपका प्रीमियम तो ऐसे ही 20%, 10% के करीब 10-15% डीके हो गया, तो उसमें तो मजा नहीं है ना। तो इसीलिए कैंडल क्लोज होने दीजिए और जैसे ही उसके हाई को ब्रेक करेगा, ब्रेक करते ही आप वहां पे एंट्री कीजिए, आपका एसएल लास्ट कैंडल का लो रहेगा, ओके। ये हो गया ऊपर का। सेम चीज अगर फ्लैट खुल के नीचे आता है, वेट कीजिए, कुछ भी करता है इसके बीच करने दीजिए। नीचे हम तभी ट्रेड लेंगे जब 43,070 के नीचे एक कैंडल क्लोज करेगा और उसके नीचे निकलना चालू करेगा। सेम ऊपर का लॉजिक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कैंडल क्लोजिंग, इसको अपने चार्ट पे हमेशा देखते रहिए। 15 मिनट का कैंडल क्लोज बोल रहा हूँ, 5 मिनट्स पे काम नहीं होगा क्योंकि बड़ा रेंज है, ओके। तो फ्लैट होके ऊपर जाएगा, 43,450 के ऊपर कैंडल क्लोज इंपॉर्टेंट, 43,070 के नीचे कैंडल क्लोज इंपॉर्टेंट। हम इधर साइड कैंडल क्लोजिंग के बाद ट्रेड करेंगे उसका, और वो भी कैंडल क्लोजिंग के ऊपर का हाई को ब्रेक करने का और नीचे में इसको लो को ब्रेक करेगा तो ही ट्रेड करेंगे, ठीक है, ओके। अगर ब्रेक नहीं करता वेट करेंगे, जिस दिन ब्रेक करेगा उस दिन ट्रेड करेंगे, एकदम सिंपल। हाँ, प्रॉब्लम क्या होगा, अभी सवाल आएगा गैप अप और गैप डाउन में हम क्या करते हैं, ठीक है। गैप डाउन का पहले डिस्कस कर लेते हैं। अगर गैप डाउन ओपन होता है, मान लीजिए 43,070 के नीचे गैप डाउन ओपन हो रहा है, वेट कीजिए। अगर माफ कीजिएगा 43,070 के ऊपर गैप डाउन ओपन हो रहा है, वेट कीजिए। अगर यहाँ पे आपको कोई हैमर कैंडल देखने को मिलता है दोस्तों, उसी हैमर का एसएल लगाए, क्योंकि एक रेंज है तो हम नीचे एक बार बाई कर सकते हैं, छोटा सा एसएल देके, अगर वो भी हैमर बनता है तो ही। अगर 15 मिनट में कोई स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल या फिर कोई मान लीजिए हैमर बन जाता है तो वेट कीजिए, जैसे ही हैमर के ऊपर निकलेगा, हैमर का नीचे आप एसएल लगाइए, टारगेट आपका इस बार ये रेंज नहीं होगा, बहुत बड़ा आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया गैप डाउन का सिनेरियो। मान लीजिए गैप डाउन ओपन होके यहाँ पे रेंज बना दिया फिर से कोई, तो हम फिर से वेट करेंगे, रेंज को अगर नीचे ब्रेक करके कैंडल क्लोज कर रहा है तो हम ट्रेड लेंगे, ऊपर में रेंज को ब्रेक करेगा तो हम सोचेंगे, ठीक है। अच्छा, अभी मानिए डायरेक्टली 43,070 के नीचे गैप डाउन ओपन हो जाता है तो वेट कीजिए, एक पैनिक सिनेरियो देखने को आपको मिलेगा। आप देख पाएंगे कि फर्स्ट हाफ पे मार्केट नेगेटिव है, सेकंड हाफ में शायद मार्केट डब्ल्यू बना के यहाँ पे रिकवरी देने का चांस कर सकता है, ठीक है। ये हो गया बहुत बड़ा गैप डाउन। चलिए, और ये वाला सपोर्ट कौन सा है, ये रेंज है लगभग लगभग आपका 42,500। ये बात याद रखिए, 42,500 will act as a very crucial support for bank Nifty, ठीक है, 42,500, ओके। अभी मान लीजिए गैप अप ओपन हो जाता है, गैप अप ओपन होने पर हम क्या करेंगे, कहाँ पे गैप अप ओपन हो रहा है, 43,450 के ऊपर अगर गैप अप ओपन हो रहा है तो वेट कीजिए, एक भी 15 मिनट का कैंडल अगर इस रेंज के ऊपर क्लोज कर देता है और जैसे ही उसके ऊपर निकलेगा गैप अप में भी हम ऊपर का ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो गया, मान लीजिए डायरेक्टली 800-900 पॉइंट, तो एक आपको शूटिंग स्टार देखने को मिलेगा, तो आप वहां पे शॉर्ट कर सकते हैं। लेकिन छोटा मोटा गैप अप ओपन होगा और एक जैसे ही एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज कर देगा इसके ऊपर, मतलब क्या होगा, इस रेंज के ऊपर सस्टेन कर गया और जैसे ही उस 15 मिनट का सेम लॉजिक हाई को ब्रेक करेगा, आप यहाँ पे एंट्री लीजिए, आपको कल 600-700 पॉइंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि इस रेंज का जो हम प्रोजेक्शन कर सकते हैं कहीं ना कहीं 400 पॉइंट है, ऊपर भी हम 500 पॉइंट के करीब प्रोजेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात याद रख के कल ट्रेड कीजिए, एक अच्छा खासा आपको कल मौका मिलेगा bank nifty में ट्रेड करने का और अच्छा पैसा कमाने का, ठीक है। चलिए एक बार हम अभी nifty देख लेते हैं। nifty में भी सेम केस है, nifty यहाँ पे अच्छा खासा ब्रेकआउट भी दिया है, ट्रेंड लाइन का मुझे दिख रहा था, तो nifty में भी हम सेम सिनेरियोज इस्तेमाल करेंगे, आज का हाई और आज का लो, अच्छा रेंज बनाया nifty ने भी, ठीक है।
क्या है लेवल्स nifty का? 18,430 के ऊपर एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज और 18,240 के नीचे 230 ही पकड़ लीजिए, थोड़ा सा सेफ प्लेयर्स के लिए बोल रहा हूँ, एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज, ठीक है। जिस साइड भी एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज करेगा हम उस साइड ट्रेड लेंगे, भले ही वो गैप अप करके खुले, गैप डाउन करके खुले, कहीं पे भी खुल जाए, लेकिन एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज होना चाहिए। फ्लैट ओपन होके करेगा क्लोज, उसके ऊपर जाएगा हम ट्रेड करेंगे। फ्लैट गैप अप ओपन होके क्लोज करेगा और जैसे उसके ऊपर जाएगा हम ट्रेड करेंगे, ठीक है। बढ़िया सिनेरियो क्या होगा, अगर गैप अप ओपन होकर खुलता है खुलने दीजिए, एक डेढ़ घंटे बाद ब्रेक कर रहा है तो और बढ़िया सिनेरियो है, लेकिन हम ट्रेड ऊपर का ही लेंगे, ठीक है। अगर ऊपर खुलता है और नीचे का ही लेंगे अगर डायरेक्ट नीचे ही खुलता है। तो एकदम सिंपल वे में समझा दिया आप लोगों को। सेम लॉजिक है, मैं nifty से ज़्यादा bank nifty को आपको प्रेफर करने को ज़्यादा बोलूँगा क्योंकि इसका रेंज ज़्यादा बढ़िया लग रहा है हमें। हर एक सिनेरियो bank nifty का मैंने आप लोगों के साथ कवर कर दिया, इसके बाहर सिलेबस नहीं आएगा। देखिए बड़ा गैप डाउन और गैप अप तो बड़ा बड़ा तो अभी हो नहीं सकता, हो शायद ना हो क्योंकि उतना इन्फो नहीं है अभी, एफ I I भी दूर है तो उतना उतना ट्रिगर भी नहीं होगा, होगा फ्लैट या थोड़ा बहुत हो सकता है, ठीक है। तो जितना फ्लैट होगा हमारे लिए मूव कैप्चर करना उतना आसान होगा क्योंकि फ्लैट ओपन होता है तो ऑलरेडी रेंज बढ़ जाता है। तो कल बढ़िया होगा अगर फ्लैट या थोड़ा बहुत गैप अप या गैप डाउन खुले कोई दिक्कत नहीं है, एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज करेगा इसके ऊपर, मान लीजिए डायरेक्टली इसको इसके ऊपर क्लोज कर दिया या फिर मान लीजिए इसको ब्रेक करते हुए क्लोज कर रहा है, कोई भी सिचुएशन में हम जैसे ही उस कैंडल के हाई को ब्रेक करेगा हम वहां पे एंट्री करेंगे, हमारा टारगेट कहीं ना कहीं 43,900 तक का हो जाएगा इस रेजिस्टेंस तक, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो, बहुत सिंपल में मैं समझा दिया। फिर भी अगर आप लोगों को समझ नहीं आता है तो कमेंट करके बताइए what can I improve for you guys, क्या मुझे लाना चाहिए और, ठीक है। तो स्टॉक्स आज है नहीं तो देखे जोर ज़बरदस्ती देखे कोई फ़ायदा है नहीं, जो नहीं है तो नहीं है। और प्लीज़ वीडियो को like share और subscribe ज़रूर कीजिए और अपना रिव्यूज़ डालते रहिए कि क्या क्या मुझे चेंजेस करना चाहिए ताकि आप लोगों को और आसानी हो समझने में, ठीक है। और एन I S M eight का जो सीरीज़ मैं ला रहा हूँ जो कंटिन्यू है वो देखना मत भूलिए, आप लोगों को बहुत ईजिली वो पास करता हुआ देखने को मिलेगा और अच्छा खासा आप जॉब सिक्योर कर सकते हैं जो भी stock market में एज अ डीलर काम करना चाहते हैं। और जो खुद का ट्रेडिंग कर रहे हैं you don't need to watch that series क्योंकि आप लोग तो वैसे ही खुद डीलिंग कर रहे हैं। लेकिन क्या है ना, बहुत सारे लोगों के पास कैपिटल है नहीं, तो कैपिटल नहीं है तो कैसे बिल्ड करें, जॉब करने की बिल्ड करना पड़ेगा ना। वो सब देखिए इंस्टा में रील्स तो हर कोई डाल देगा हम जॉब नहीं करेंगे, लेकिन आप बिल्ड कहाँ से करेंगे, आपको आपके पास पैसा आएगा कहाँ से, आपको कोई हाथ में तो दे के जीनी आके देगा नहीं, कहीं से तो बिल्ड करना पड़ेगा ना कैपिटल। अगर आपका फैमिली आपको दे रहा है बढ़िया है, नहीं दे रहा है कहाँ से बिल्ड करें, इसी प्रोफेशन से बिल्ड कीजिए, फिर इसी प्रोफेशन में आइए, इससे और ग्रो कीजिए। तो बिल्ड करने के लिए इसी प्रोफेशन से जो बेस्ट है वो इक्विटी डीलर है, इक्विटी एडवाइजर है, तो उसका लिए क्या करना पड़ेगा, बस जाके मेरा एन I S M का सीरीज वॉच कीजिए, अच्छा खासा नॉलेज लीजिए और जाके टेस्ट को एक ही अटेम्प्ट में इजीली पास कीजिए और एक अच्छा खासा पैकेज वाला जॉब सिक्योर कीजिए। एक दो साल काम कीजिए, फिर आइए आ जाइए ट्रेडिंग में। अगर कैपिटल का वहाँ पे आपको थोड़ा बहुत सरप्लस है, माफ़ कीजिएगा डेफिसिट है तो, ठीक है। तो बस इतना ही, प्लीज़ लाइक और शेयर करके ज़रूर जाइएगा। चलिए good night and take care, bye.